हेलो स्टूडेंट्स, मैं Anuradha Kumari Nayak, इतिहास विभाग, Marwari College Ranchi. आइए फर्स्ट ईयर की छात्राओं के लिए आज का टॉपिक है नगरों की उत्पत्ति तथा प्रारंभिक शहरी समाज का विकास। The origin of cities and the growth of early urban societies. पाषाण युग में मानव भोजन की खोज में इधर उधर भ्रमण करता रहता था। वह अपने साथ स्त्रियों तथा बच्चों को लेकर समूह के रूप में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता रहता था। समूह बनाकर यात्रा करने से एक दूसरे को सहायता तथा सुरक्षा मिलती थी। जब मनुष्य भोजक, भोजन उत्पादक बन गया तो वह एक स्थान पर रहने लगा। पहले मनुष्य खाना बदोश जिंदगी बिताता था। खाना बदोश मनुष्य एक स्थान पर नहीं रहते थे, वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रस्थान कर भोजन की खोज में रहता था। लेकिन अब मनुष्य एक स्थान पर ही रहने लगे और इस प्रकार धीरे धीरे परिवार अस्तित्व में आए। मानव अब भी बड़े समूहों में रहते थे, परंतु समूहों की अपेक्षा परिवार ही उनकी सामाजिक इकाई थी। अब परिवार के लोग घास फूस की छतों से कच्चे घर बनाने लगे। इन कच्चे मकानों में उन्हें गर्मी, सर्दी तथा जंगली जानवरों से सुरक्षा मिलती थी। इनमें अधिकतर घर एक दूसरे के निकट होते थे तथा इनमें झोपड़ियाँ एक दूसरे के निकट होती थी। इन घरों के चारों ओर कांटेदार झाड़ियाँ उगाई जाती थी। कुछ परिवार मिलकर एक गांव स्थापित करते थे। गांव छोटे-छोटे होते थे तथा इनमें झोपड़ियाँ एक दूसरे के निकट ही होती थी। धीरे-धीरे इनमें कुछ गांवों का आकार बड़ा होने लगा। यह गांव अब प्रायः नदी घाटियों में स्थित थे, जहां पर इनकी खेती बाड़ी के लिए पानी आसानी से उपलब्ध था। ज़्यादातर नदी घाटियों में ही बसते थे, जहां जल की सुविधा हो और उनके मवेशियों को भी जल मिल सके, खेती करने के लिए भी जल की आवश्यकता आसानी से उनको, उनकी पूर्ति हो जाती थी। तो इस प्रकार वे नदी घाटियों में स्थित थे, जहाँ इनकी खेती बाड़ी के लिए पानी आसानी से उपलब्ध था। गाँव में रहने वाले लोगों की संख्या धीरे धीरे बढ़ने लगी थी और बढ़ती ही जा रही थी। गाँवों के लोग, लोगों की आवश्यकताएँ भी बढ़ रही थी। लोगों की आवश्यकताएँ बढ़ने से के साथ साथ नए व्यवसाय का भी उदय हुआ। व्यवसायों का उदय होने से अब गाँव सम, बहुत समृद्ध हो गए थे, क्योंकि अब वह अपनी आवश्यकता से अधिक अनाज का उत्पादन करने लगे थे। अब गाँव में रहने वाले परिवार को अपना भोजन उत्पादन करने के लिए स्वयं खेत, खेतों में काम करने की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि जुलाहे, बढ़ई तथा कुम्हार भी अपनी उत्पादित वस्तुओं के बदले इन परिवारों से खाद्य पदार्थ प्राप्त करने लगे थे, जो इनका उत्पादन करते थे। नए व्यवसाय व्यवसाय का उदय हुआ। नए व्यवसायों का आरंभ होने तथा व्यापार के बढ़ने से शिल्पकार इकट्ठे मिलकर रहने लगे तथा इस प्रकार बड़े गाँव नगरों में परिवर्तित हो गए। प्रायः यह समझा जाता है कि लोगों के नगरों में रहने से सभ्यता का जन्म हुआ। नगरों के विकास का प्रथम चरण पाँच से छः हजार वर्ष ईसा पूर्व में मेसोपोटामिया, जो आधुनिक इराक के नाम से जाना जाता है, तथा मिस्र, भारत तथा चीन की घाटी सभ्यताओं से हुआ। यह नगर अब कृषि तथा पालतू जानवरों पर ही निर्भर नहीं थे। जैसे जैसे सभ्यता का विकास होता गया तथा व्यापारिक मार्गों की संख्या में वृद्धि होती गई, यह नगर व्यापारियों, शिल्पकारों और सरकारी अधिकारियों की गतिविधियों के केंद्र बन गए। नगरों तथा गाँवों, नगरवासियों एवं ग्राम निवासियों में अब अंतर दिखाई देने लगा था। इसी प्रकार के परिवर्तन यूनानी, ईरानी, रोमन तथा जिम्बाब्वे की सभ्यताओं में भी आए। हम नगरों के विकास के बारे में कुछ मुख्य तत्वों का अध्ययन करते हैं। अधिकतर नगरों का विकास मुख्यतः तीन कारणों से हुआ है: आर्थिक विकास, प्राकृतिक परिवर्तन तथा गाँव के लोगों का नगरों में पलायन करना।
गाँव के लोगों लोगों का नगरों में जाना, नगरों में रहना, गाँव में ही ना रह कर वे शहरों की ओर जाते थे। परंतु यह बातें सभी प्रकार के नगरों के विकास पर लागू नहीं होती है। उदाहरण के लिए बड़े नगरों पर जनसंख्या का बोझ कम करने के लिए कई सरकारों ने नए नगर बसाए भी थे। कभी कभी किसी भी देश की राजधानी बनाने के लिए भी नए नगरों का निर्माण किया गया था। लोग विभिन्न कारणों से नगरों में पलायन करते हैं, परंतु उनके मुख्य कारण आर्थिक ही होते हैं। जब कोई नगर में समृद्धि की ओर, कोई नगर समृद्धि की ओर अगर अग्रसर हो, आगे बढ़ने की कोशिश करे तो लोग उनकी ओर आकर्षित होते हैं। नगरों में आजीविका सुविधाएँ तथा वहाँ की चकाचौंध लोगों को अपनी ओर आकर्षित करती है। कुछ ऐसे भी तत्व होते हैं जो गाँवों के लोगों की, नगरों की अपेक्षा नगरों की ओर ही ज़्यादातर आकर्षित करते हैं। जैसे कि चाहे जो गाँव के लोग को नगरों की ओर धकेलते हैं, जैसे कि सूखा, अकाल तथा आर्थिक शोषण। यह कारण गाँव के निवासियों को अति निर्धन बना देते हैं तथा उन्हें नगरों की ओर पलायन करने पर विवश कर देते हैं। हमें इतिहास के अध्ययन से पता चलता है कि नगर ही उच्च कोटि के सभ्यता के निर्माता होते हैं तथा उनकी उन्नत, उन्नति या उनके उन्नत करते रहते हैं, आगे बढ़ने की कोशिश करते रहते हैं, विकास करने की कोशिश करते हैं। नगर निवासी ग्रामीण लोगों की अपेक्षा नई विचारधाराओं तथा परिवर्तनों को अपनाने में अधिक रुचि रखते हैं। नगर में रहने वाले लोग धन एकत्रित करके तथा अपना जीवन व्यतीत करने के लिए इसका उपयोग करने में अधिक रुचि रखते हैं। नगर सदा ही देशवासियों को स्वतंत्रता के लिए प्रेरित करते रहते हैं, क्योंकि इनमें मध्यम वर्ग के लोग रहते हैं जो कि उदारवादी होते हैं तथा घिसी पिटी सभ्यताओं के प्रभाव से भी मुक्त होते हैं। इनके अतिरिक्त नगर व्यापार के मुख्य केंद्र होते हैं, जहाँ वस्तुओं का आदान प्रदान किया जाता है। नगरों में व्यापारियों के समूह तथा काफिले अपनी वस्तुओं के भंडार का आदान प्रदान करते रहते हैं। नगरों का व्यापार से निकट का संबंध है। व्यापार में कमी या मंदी या गिरावट कहेंगे आने से कई बार न, नगर जो थे वो बर्बाद भी हो सकते हैं, बर्बाद हो जाते थे। पाँचवीं शताब्दी में नौवीं शताब्दी के बीच के काल में भी यूरोप में ऐसा ही हुआ था। इस काल में यूरोप के नगर अस्त व्यस्त हो गए थे। कुछ तो मुस्लिम तथा असभ्य जातियों के भयानक आक्रमणों तथा रोम सागर में होने वाले व्यापार के सम्मुख आने वाली कठिनाइयों के कारण भी लुप्त हो गए।